नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही आसान और सरल तरीके से Petticoat Ki Cutting and Stitching. तो यहाँ पे देखिए हमने कपड़ा लिया है, तो कपड़े में हमें सबसे पहले तो हमें अपना नेफा निकालना है, जो ऊपर का नेफा है वो निकालना है। और Petticoat के लिए हमें दो या सवा दो मीटर कपड़ा चाहिए। लंबाई के हिसाब से हमें कपड़ा चाहिए। जैसे हमारी लंबाई है चालीस इंच की तो हमें सवा दो इंच चाहिए। अगर हमारी लंबाई कम है, अगर हमारी पैंतीस या छत्तीस लंबाई है तो दो मीटर में भी बन जाएगा Petticoat. तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमें नेफे की चौड़ाई लेनी है। तो यहाँ पे देखिए कपड़े को हमने ऐसे डबल किया है, पहले ये डबल है, ये देखिए ये हमारा अर्ज है चौड़ाई, कपड़े की जो चौड़ाई है, कपड़े की चौड़ाई है हमारी पैंतीस इंच। अब हमें यहाँ पे नेफे के लिए पट्टी लेनी है, तो यहाँ पे हम लेंगे चार इंच चौड़ाई में। तो यहाँ पे हमने चार इंच की चौड़ाई ली है कपड़े की। अगर आप चाहें तो इससे भी चौड़ा बना सकते हैं। अब देखिए जैसे हमारी कमर है चालीस इंच, तो हम इस तरीके से अपने नेफे को लेंगे बाईस इंच, यानी कि दो इंच हमें बढ़ा के लेना है। कमर हमारी चालीस है तो दो इंच हम बढ़ा के लेंगे। तो यहाँ पे हमने बाईस इंच की चौड़ाई रखनी है नेफे की, और बाकी जो कम है उसमें हम यहाँ पे टुकड़ा लगा देंगे। ये तो हो गया हमारा नेफा। अब हमें Cutting करनी है Petticoat की। तो सबसे पहले देखिए हमें लंबाई में कपड़े को डबल करना है। ये हमारा डबल है कपड़ा, इस तरीके से ये डबल है। तो देखिए यहाँ पे हम चार कली का Petticoat बना रहे हैं, तो हमें इसको ऐसे करके सिंगल डबल करना है इस तरीके से। अब हमने यहाँ पे सिंगल डबल कर लिया। तो यहाँ पे देखिए ये डबल है कपड़ा, और यहाँ पे देखिए जो मैंने बताया ये हमारी चौड़ाई है, जो पैंतीस इंच की चौड़ाई है। इस तरीके से देखिए यहाँ तलक आ रहा है चौड़ाई, यहाँ तलक हमारी ये चौड़ाई आ गई। अब हमें एक साइड पे निशान लगाना है। जैसे हमारी कमर चालीस इंच है तो चालीस का आधा करेंगे तो बीस इंच, बीस का आधा करेंगे तो दस इंच। तो हमने यहाँ पे दस इंच पे एक निशान लगाना है इस तरीके से। उसके बाद हमें यहाँ पे गुंजाइश लेनी है एक इंच, ये लगा दिया हमने निशान एक इंच का। अब देखिए यहाँ पे देखिए आप, जो हमारा ये दूसरा कुन्ना है, जो यहाँ पे कपड़ा ये बंद है, यहाँ पे भी हमें दूसरा निशान लगाना है। ये हमारा दूसरा कुन्ना है, तो यहाँ पे भी लगा लेंगे हम ग्यारह इंच पे, और ग्यारह इंच पे ही हमने वहाँ पे लगाया है। खुली वाली साइड है वहाँ पे हमारा ग्यारह इंच है। और इस निशान को देखिए यहाँ से पकड़ना है, एक निशान हमें जो लंबाई में यहाँ से पकड़ना है।
ये पूरा आ रहा है। देखिए यहाँ पे हो गई हमारी ये चौड़ाई और ये दूसरी साइड हो गई हमारी ये चौड़ाई 11 इंच की। तो दोनों साइड हमने चौड़ाई ली है। बाकी ये जो चौड़ाई है वो हमारा घेर है। यहाँ पे ये जो ज़्यादा चौड़ाई है वो हमारा नीचे का घेर है। तो देखिए कितना है यहाँ पे 23 इंच। तो देखिए 11 इंच हमने यहाँ पे लिया, 11 इंच यहाँ पे लिया है, ये दूसरी साइड पे। अब यहाँ से हम बीच में से इसको काटेंगे। अब यहाँ पे देखिए बंद है, कपड़ा हमारा बंद है, तो यहाँ से भी हम इसको काटेंगे। और ये दूसरी कली है, वहाँ पे भी ये बंद है, इसको भी काट लेंगे। अब देखिए हमें क्या करना है, जैसे हमारी ये दो कली हैं और दो कली हमारी ये है, तो हमें देखिए ऐसे रखना है। देखिए यहाँ पे रखेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे जो भी हमारा छोटा बड़ा हो रहा है कपड़ा उसको हम काटेंगे। देखिए यहाँ पे ये निकल रहा है हमारा ये कुन्ना, इसको काटना है हमें। अब देखिए दूसरी साइड भी हमारा ये कुन्ना निकल रहा है, यहाँ पे भी हम इसको काटेंगे। यहाँ से हमें बराबर करना है। तो ये हो गई हमारी नीचे की गोलाई। अब देखिए ऊपर की साइड हमें क्या करना है, यहाँ पे देखें यहाँ पे भी ये कुन्ना निकल रहा है। अब देखिए लंबाई की बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया सवा दो मीटर चाहिए हमें चालीस इंच की लंबाई के लिए। अगर हमारी लंबाई कम है तो हम दो मीटर में भी Petticoat को बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए कितनी लंबाई मिल रही है हमें, साढ़े उनतालीस, यानी कि हमारी यहाँ पे साढ़े उनतालीस इंच की लंबाई है कपड़े की। और बाकी हमारा ये यहाँ पे दो इंच का लग जाएगा नेफा। और यहाँ पे थोड़ा सा हमें अंदर की साइड दबाना है तो हमारा पूरा चालीस इंच का Petticoat बन के तैयार हो जाएगा। अगर हम इसको पैंतीस इंच का बनाएंगे तो हम यहाँ पे ज़्यादा चौड़ा चौड़ा अंदर की साइड ऐसे दबा के ऐसे सिलाई लगा देंगे तो पैंतीस इंच की छत्तीस इंच की लंबाई आ जाएगी। तो इसी तरीके से आपको हर साइज का Petticoat Cutting करना है। आप लंबाई को छोटा बड़ा कर सकते हैं और इसको जोड़ना ज़्यादा कठिन नहीं है। जैसे मैंने आपको बताया ये हमारी जो कलियाँ हैं, चार कलियाँ हैं हमारी ये। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, जो हमारी ये सीधी है तो यहाँ पे देखिए हमने एक कली को रखा तो यहाँ पे देखिए ये सीधी है, जो हमारा कपड़ा है वो सीधा है, यहाँ पे टेढ़ा है। तो हमें क्या करना है, जो सीधा कपड़ा है उसके ऊपर हमें रखना है ये टेढ़ा कपड़ा, जो हमारी टेढ़ी कली है उसको रखना है हमें ऐसे करके, और यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे।
यहाँ पे हमने दो कलियां जोड़ ली हैं देखिए। तो हमने ये दोनों पट्टियों को जोड़ा और ये आगे का पार्ट बन के तैयार है। और इसी तरीके से हम अपना दूसरा पार्ट तैयार करेंगे। यहाँ पे देखिए टेढ़ी कली है और यहाँ पे देखिए आप देख रहे हैं दूसरी कली है वो सीधी है, एकदम सीधी पट्टी गई है। तो हमें क्या करना है, इसके ऊपर हमें ऐसे रखना है और इसको हम ऐसे कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए हमने दूसरी कली भी जोड़ ली, इस तरीके से ये दूसरी कली भी जोड़ ली हमने। अब देखिए हमने दो कलियां जोड़ ली हैं, जो हमारा पीछे का पार्ट है ये हमारा आगे का पार्ट है। तो देखिए हमें ऐसे करके ऐसे रखना है। अब देखिए यहाँ पे हमें सिलाई लगानी है। ये सिलाई हमारी अंदर की साइड जानी चाहिए और दूसरी साइड भी सिलाई लगानी है, लेकिन एक साइड हमें यहाँ पे दो या तीन इंच कपड़े को खोलेंगे, फिर हम यहाँ पे नेफा लगाएंगे। अब मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताती हूँ। अब देखिए हमने पिन निकाल के ये तीन सिलाई लगा ली है, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ। अब हमें एक चौथी सिलाई लगानी है, तो यहाँ पे हमें नेफे के लिए दो इंच कपड़े को छोड़ते हुए सिलाई लगानी है। और नेफे के लिए हम किसी भी साइड से खोल सकते हैं, अगर आप चाहें तो दूसरी साइड से भी खोल सकते हैं। तो दो इंच छोड़ के अब हमें यहाँ पे सिलाई लगाना है। अब देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब हमारा जो नेफा है, अब हमारा जो नेफा है यहाँ पे भी सिलाई लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पे हमें अब नेफा लगाना है। अब हमें यहाँ से कपड़ा जोड़ना है जो हमने ये अलग से लिया था, तो इसको पहले जोड़ लेंगे।
अब देखिए जोड़ने के बाद अब हम अपने Petticoat के ऊपर इसको रख के नापेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए हमारा नेफा थोड़ा सा बड़ा हो रहा है, तो जैसे हमने कमर का जो निशान लगाया ग्यारह इंच, उसी के हिसाब से हमें नेफा लगाना है। अब देखिए हमें ऐसे रखना है, जो हमारा ये सीधा वाला है ना, ऐसे रखना है, नेफा नीचे। अब देखिए जो भी नेफा ज़्यादा है उसको काट लेंगे। काटने के बाद इसको अंदर की साइड दबा के सिलाई लगानी है। अब यहाँ पे देखिए हमें ऐसे करके इसको अंदर की साइड दबा के सिलाई लगानी है। अब देखिए जो हमारा ये दूसरी साइड नेफा है ना, यहाँ से हमें ऐसे नाप के इस तरीके से और इसको भी ऐसे अंदर के साइड दबाना है। अब देखिए हमें यहाँ पे नेफे से ऐसे दूसरी साइड है ना, उसको हमें ऐसे अच्छे से नापना है। देखिए इस तरीके से नापना है और इसको हम ऐसे अंदर की साइड दबा के तो देखिए यहाँ पे हमने नेफा भी लगा दिया है। अब वो जैसे हमें नीचे की साइड जितना भी हमें अंदर की साइड दबाना है वो दबा लेंगे, और छोटा बड़ा हो रहा है उसमें हमें डरना नहीं है, इसको हम बराबर कर लेंगे। वैसे मैंने पहले आपको बताया छोटा बड़ा हो रहा है तो उसको बराबर कर लें। तो देखिए इस तरीके से हमें इसको बराबर करना है नीचे की साइड जो भी छोटा बड़ा हो रहा है।
अब इसको हम एक एक इंच दबाते जाएंगे। अब देखिए जितना भी हमें अंदर के साइड दबाना उतना हम इसको दबाते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए जैसे मैंने आपको चार कली का Petticoat बताया है, अगर आप छह कली का बनाना चाहें तो छह कली का भी हमारे चैनल में वीडियो डला है, उसको भी आप देख सकते हैं। और आपके कुछ समझ में नहीं आए तो प्लीज नीचे कमेंट कीजिए। और जो सिलाई सीखना चाहते हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे क्या है आने वाली जो नई वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।